हेलो एवरीवन, आज मेरे साथ में जो कैंडिडेट हैं उनका नाम है जसप्रीत कौर बराड़ और उनके हस्बैंड मिस्टर सुखबीर सिंह बराड़। जहाँ Canada में आपको ये लगता है कि Canada का Student Visa इस टाइम नहीं आ रहा किसी का, ये दोनों ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी एप्लीकेशन हमने इकट्ठी अप्लाई की थी, हस्बैंड की Student Visa और Spouse की Canada Spouse Open Work Permit। Application एक ही दिन अप्लाई करी थी, एक ही दिन के आज पीपीआर आ गई है, पासपोर्ट स्टैंपिंग के लिए गया, दो चार दिन में वो भी आ जाएगा। जो ये लोग ये कहते थे कि Canada का Spouse और स्टूडेंट इकट्ठा नहीं हो सकता, मैंने पहले भी कई इस तरह के वीडियो डाले हैं जिसके अंदर ऐसे कैंडिडेट से मैंने आपको मिलवाया है। आज भी ये कैंडिडेट आए हुए थे दोनों, तो मैंने लगा एक वीडियो बनाते हैं इनके साथ में और इनके जो व्यू पॉइंट थे वो आपके साथ शेयर करते हैं, सो that ऐसे बहुत सारे एप्लीकेंट जो चाहते हैं कि उनकी एप्लीकेशन स्टूडेंट की और Spouse की, और अगर किन उनके बच्चे भी हैं तो वो इकट्ठे एप्लीकेशन Canada के अंदर आप कैसे लगा पाए। तो दोनों कैंडिडेट हमारे साथ में हैं, इनके व्यूज़ पुराने भी इनके एक इमिग्रेशन हिस्ट्री है न्यूजीलैंड की I suppose, वो क्या थी, क्या इनके दिमाग में चल रहा था उस टाइम पे जब ये मुझसे मिले थे पहली दफ़ा, कैसे मेरे से मिले थे, कैसे इनको लगा कि हाँ ऐसा पॉसिबल है, क्योंकि मैं तो इस तरह के वीज़ाज काफ़ी करता हूँ लेकिन इनके लिए शायद ये चीज़ नहीं थी।
हाँ जी सर। Yes sir. हाँ जी सर, बिल्कुल।
सो जसप्रीत, How was it?
हाँ जी sir.
ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਦਈਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਹੁਤ ਵਰੀਡ ਸੀ ਇਹ, ਬਟ ਫਾਈਨਲੀ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਵੀਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ, anyway it's it's all good when everything is good, okay, ends well everything well.
Sir thank you sir, thank you so much. हाँ जी। Yes sir.
ਅੱਜ ਇਹ ਕਹਾਵਤ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਿੱਧ ਹੋ ਗਈ। ਸੋ ਕਿੱਦਾਂ ਰਹੀ ਜਰਨੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ?
हाँ जी ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਹੈਲੋ एवरीवन, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਬਰਾੜ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਬਠਿੰਡਾ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। मैं 2017 में न्यूजीलैंड गई थी Student Visa पे। अ, उसके बाद मैंने अपने हस्बैंड का Visitor Visa अप्लाई किया तो रिफ्यूज़ हो गया। उसके बाद दो बार मैंने वर्क वीज़ा अप्लाई किया तो वो भी रिफ्यूज़ हो गया। आफ्टर that मैं 2020 में India अपने हस्बैंड को विज़िट करने आई तो कोरोना की वजह से लॉकडाउन हो गया और मैं यहाँ पे स्टक हो गई। और जुलाई 2021 में मेरा वीज़ा एक्सपायर हो गया न्यूजीलैंड का सर।
न्यूजीलैंड का।
हाँ जी। सो हमने और ऑप्शंस देखने शुरू किए। हमने सोचा कि क्यों ना हम Canada के लिए ट्राई करें, तो हमने सर्च शुरू की कि कहाँ से हम अपनी फ़ाइल लगवाएं। तो हमने यूट्यूब पे सर की वीडियो देखी थी, हमें पता चला कि Concurrent Visa के बारे में कि हम लोग दोनों इकट्ठे भी ट्रैवल कर सकते हैं। तो हमने सर को ऑफिस विज़िट किया और सर ने हमें पूरी गाइडेंस दी कि हमें क्या क्या करना है। तो हमने यहाँ से अपना कॉन्करेंट फ़ाइल लगाई और आज हमारा वीज़ा आ गया दोनों का एक साथ।
ਹੈਲੋ एवरीवन, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਖਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ, ਮੈਂ ਬਠਿੰਡਾ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਵੀਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ Globizz ਦੀ ਟੀਮ ਕਰਕੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਮੇਰੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲਈ। ਸਾਡਾ ਕਨਕਰੈਂਟ ਕੇਸ ਸੀਗਾ, ਸਾਡੀ ਮਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਲ ਲੱਗੀ ਸੀਗੀ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਆਪਰੇਟ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਦੋਨਾਂ ਨਾਲ। ਸਪੈਸ਼ਲੀ thanks sir ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਵੀ ਕੌਨਕਰੈਂਟ ਕੇਸ ਕੀ ਆ, ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿੱਦਾਂ ਫਾਈਲ ਦੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਹੈਗੀ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖ ਰੇਖ ਕੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਆਪਦਾ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ। ਬਹੁਤ ਟਰਸਟ ਹੈ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਫੋਨ ਕਰੋ ਉਦੋਂ ਹੀ ਫੋਨ ਚੱਕ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਵੀ ਐਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਨ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਚੱਕਿਆ। ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਵੀ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਚੱਕਰ ਹੈਗਾ ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਆਹ ਅਪਡੇਟ ਆਹ ਅਪਡੇਟ ਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜੀ ਸੀ ਕੀ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੁਕੋ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਤਾ।
ਜਸਪ੍ਰੀਤ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸੈਕਿੰਡ ਟਾਈਮ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੀ ਕਿਸੇ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨਾਲ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦਾ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਹਸਬੈਂਡ ਦੇ ਵੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ।
हाँ जी सर। हाँ जी सर, ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ।
ਹਾਂ, ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੁਹਾਡਾ ਐਰਕੀ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਸਲਟੇਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੀ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਵਾਕਈ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਸਬੈਂਡ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਗੁੱਡ ਸੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼?
हाँ जी सर। जैसे ही हमें Concurrent Visa के बारे में पता चला तो हमने सर का ऑफिस विज़िट किया। सर के साथ हमारी मीटिंग हुई तो इन्होंने हमें सारा प्रोसीजर समझाया कि कैसे क्या होगा। तो हमने इन पे ट्रस्ट किया और इन सर ने हमारी बहुत हेल्प की। जब भी हम लोग इनको कॉल मैसेज करते थे तो विदिन हमें टेन फिफ्टीन मिनट्स उसका रिप्लाई मिल जाता था कि क्या अपडेट है।
जब वीज़ा आ जाता है ना तो सब सिंपल दिखता है, ठीक है।
हाँ जी सर।
लेकिन जब इनकी एप्लीकेशन के बारे में पहली दफ़ा मेरे से मिलने ही आए थे तो I think वो मीटिंग शायद एक घंटा मीटिंग चली थी, क्योंकि प्रॉपर अपॉइंटमेंट लेके जो सिस्टम शेड्यूलिंग है उससे ये लोग मेरे को मिलने आए थे। तो एक घंटे के अंदर मैंने कोशिश करी इनकी पूरी प्रोफाइल जानने की। प्रोफाइल के अंदर मल्टीपल टाइप की चीज़ें थी, क्योंकि ये स्टूडेंट अप्लाई कर रही थी और उनके हस्बैंड का Canada spouse open work permit था।
हाँ जी। हाँ जी।
न्यूजीलैंड में पढ़ाई की, उससे पहले India में पढ़ाई की, फिर वहाँ पे वर्क परमिट पे चले गए, तो उसके बाद वापस आ गए, ठीक है।
हाँ जी सर। हाँ जी सर।
कुछ प्रोफाइल को समझने में टाइम लगना था कि इनको किस तरह का कोर्स दिया जाए।
हाँ जी।
उसके बाद में हस्बैंड की मल्टीपल रिफ्यूज़ल थी, वो एक कंसर्न था। चलो मैं एज अ कंसल्टेंट इस तरह की बहुत सारी एप्लीकेशन में डील करता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं थी इस तरह की एप्लीकेशन में। लेकिन हर दफ़े जब इनसे कोई पॉइंट पूछता था उनके मुझे दिखते थे कि क्वेश्चन मार्क्स काफ़ी ज़्यादा थे और एक क्वेश्चन हमेशा था कि क्या ये हो जाएगा।
हाँ जी।
चलो मैं तो कॉन्फिडेंट था, आज इनका कॉन्फिडेंस जब इनका पासपोर्ट रिक्वेस्ट आ गई है ना, फाइनली इनका आज कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ है।
Yes sir.
एप्लीकेशन कोई भी हो, अगर एज अ कंसल्टेंट मैं मानता हूँ एप्लीकेशन किसी भी तरह की हो, अगर उसको ढंग से पढ़ा जाए, समझा जाए, उसके हिसाब का कोर्स उसको दिया जाए, डॉक्यूमेंटेशन एग्जैक्ट क्लाइंट को दी जाए और क्लाइंट भी टाइमली उसको पूरी करे, तो वीज़ा लगता है। आप जिस भी किसी प्लेटफॉर्म पे ये वीडियो देख रहे हैं, अगर तो आप चैनल पे नए हैं, काइंडली इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल नोटिफिकेशन बटन है उसको ज़रूर क्लिक करें, ताकि नेक्स्ट जो हम लोग वीडियो अपने चैनल के ऊपर डालें वो वीडियो साथ के साथ आपके पास आए। Concurrent Visa एक ऐसी वीज़ा प्रणाली है जिसके अंदर स्टूडेंट, Spouse और अगर बच्चे भी हैं डिपेंडेंट, वो इकट्ठे एक ही टाइम पे अप्लाई कर सकते हैं और प्लानिंग कर सकते हैं अपनी इकट्ठे एक ही टाइम पे Canada ट्रेवल करने की। चलो इनके बच्चे तो नहीं थे, जल्द होंगे, ठीक है, अगर होते तो उनकी भी एप्लीकेशन साथ में लगती।
हाँ जी सर। हाँ जी।
अगर आप इसी तरह का कोई सोल्यूशन ढूंढ रहे हैं जिसके अंदर आपकी वाइफ या हस्बैंड स्टूडेंट जाना चाहते हैं, सेकंड जो Spouse जो है वो वर्क परमिट पे जाना चाहता है, तो आप Concurrent Visa के अंदर अपनी एप्लीकेशन लगा सकते हैं। किसी को भी अगर कोई अपनी एप्लीकेशन डिस्कस करनी है तो आप अपॉइंटमेंट के लिए जो नंबर के ऊपर देख रहे हैं, इनके ऊपर फ़ोन करके आप अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हो और आप अपनी एप्लीकेशन के बारे में और जान सकते हो। आप दोनों को पूरी Globizz टीम की तरफ से बहुत बहुत बधाई।
Thank you so much sir.
देखने के लिए वीडियो बहुत बहुत थैंक यू। फिर मिलेंगे किसी और कैंडिडेट के साथ। Thank you very much.